बच्चो, सिक्षा और स्वास्थ की तरह यातायात की छेत्र में भी कई महत्वण परिवर्थन हुए हैं। सवक यातायात हो, यह रेल यातायात, वायो यातायात हो, यह जल यातायात। सभी छेत्रों में महत्वण विकास हुए हैं। अगर हम रेल वातायात की बात करें तो हम देखते हैं प्राराम में हम कोईली से चलने वाली रेलों का प्रयोग करते थे जिनसे काला दुआ बहुत अधिक निकलता था और उनकी रफ्तार भी कम थी लेकिन विकास के साथ साथ हम डीजल इंजन का प्रयोग करने लगे और रेल के छेत्र में लगातार हो रहे हैं विकास के कारण आज हम विद्द से चलने वाली सर्विस विधायुक्त ट्रेनों में सफर कर रहे हैं रेल वातायात में हुए विकास से आज हम वंदी भारत जैसे सुपर फास्ट ट्रेनों का उप्योग कर पा रहे हैं और आने वाली समय मे ऐसी 45 वंदे भारत सुपरफास टेनों को चलाने का लक्ष हमारी सरकार का है साथ ही साथ हम महानगरों में मेट्रो टेनों का उप्योग भी कर पा रहे हैं रेल यातायात की छेत्र में हो रहे हैं ये सब विकास यातायात की त्रगती का सूचक है बच्चो हम विकास की बात करें और सडक यातायात की बात ना करें ऐसा तो संभव नहीं है सडके किसी नी देश के विकास का आधार होती है क्योंकि सडकी ही एक राजी को दूसरी राजी से जोड़ती है यही कारण है कि हमारी सरकार सरक यातायात के विकास में लगातार प्रयत्न शेल रहती है प्रधान मंत्री ग्राम सरक योजना के तहब अब हमारे देश के छोटे से छोटे गाउ में भी पक्ती सरके बन गई है और इसी कारण ये सारे गाउ शेहरों से जुड़ते जा रहे हैं सरक्यातायात में लगातार हो रहे हैं विकास के कारण हमारे देश में अब फ्लाई ओवर का एक जाल सा बिच गया है सरक्यातायात के छेत्र में विकास के साथ साथी कश्मीर से लेकर कन्यकुमारी तक सिक्सलें सडकों का नुर्मान लगाता जारी है बच्चों क्या आप स्वानिम चतरभुज के बारे में जानते हैं स्वानिम चतरभुज सडकों का एक ऐसा चतरभुज है जो चार महानगर दिल्ली, कलकत्ता, चेन्लई, मोंगई, दिल्ली इन चार महानगरों को आपस में जोडता है तो बच्चों यातायात के छेत्र में हो रहे ये सारे विकास यातायात के महतपूर विकास का सूचक है